हेलो एवरीवन, पिछली क्लास में मैंने आपको conversion of number system बताया था और उसमें आपको binary टू Decimal और Decimal से binary को किस प्रकार से कन्वर्ट करते हैं वो बताया था। और आज की वीडियो में जो चेंजिंग ऑफ Decimal है उसको Octal में किस प्रकार से चेंज करेंगे उसके बारे में देखते हैं। तो इसके लिए कुछ स्टेप है, उसको हम देखते हैं। Decimal संख्या को Octal में परिवर्तित करना। सबसे पहले क्या होता है, इसमें दी गई Decimal संख्या में Octal संख्या के आधार आठ का भाग देते हैं और प्राप्त शेषफल को दाईं ओर लिखते हैं और जो भागफल प्राप्त होता है उसमें पुनः आठ का भाग देंगे और जो शेषफल होगा उसको फिर दाईं ओर लिख देते हैं। और इस क्रम को ऐसा तब तक दोहराते हैं जब तक कि भागफल जीरो प्राप्त नहीं हो जाए और प्राप्त शेषफल होता है उसे नीचे से ऊपर के क्रम में लिखते हैं और जो वही Octal संख्या होगी। जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया था कि Decimal को binary में और binary को जो Decimal में अपन ने चेंज किया था तो सेम वो के वो मेथड है, बस इसमें आधार का अपने को ध्यान रखना है कि यदि Decimal को Octal में चेंज करना है तो उसका Octal का आधार आठ होता है, तो जो दी गई संख्या होगी उसमें आठ का भाग देते रहेंगे और जब तक देते रहेंगे जब तक आपको लास्ट में जीरो प्राप्त नहीं हो जाए और जो बचे हुए उसके शेषफल होंगे उसको अपन दाईं तरफ लिखते रहेंगे। तो इसके एक दो एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं। तो इसका एग्जाम देखते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर एक, उनपचास फोर्टी नाइन जो आपको Decimal में संख्या दे रखी है उसको आपको Octal में चेंज करना है। तो वही Octal में चेंज करने के लिए क्या करेंगे अपन, जो Decimal की संख्या दे रखी है उसमें आठ का भाग देंगे, यानी उनपचास में आठ का भाग दिया तो कितनी बार गया, आठ छ, आठ छंग अड़तालीस और पीछे इसका एक रिमाइंडर बच गया, यानी इसका शेषफल है वह एक बच गया। अब वापस आठ का भाग दिया, इसमें इसका भाग नहीं गया तो क्या आ गया, जीरो। तो जहाँ पर जीरो आ गया उसको स्टॉप कर दो। और ये जो छः है इसको मैंने आपको देखो अलग से पेन से बताया है, इसको डॉट डॉट करके अपन इस छः को आप इसके एक के नीचे ले आएंगे और जब इसको पढ़ेंगे तो इसको हमेशा बॉटम से टॉप यानी नीचे से ऊपर की तरफ इसको पढ़ेंगे। तो इसमें नीचे से ऊपर की तरफ इसका मान क्या आ गया, छः और एक, यानी जो उनपचास आपको Decimal संख्या दे रखी है उसका Octal में इसका मान कितना हो जाएगा, सिक्सटी वन। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, दो सौ छप्पन Decimal में जो आपको एक संख्या दे रखी है उसको आपको Octal में कन्वर्ट करना है। Octal में कन्वर्ट करने के लिए वापस इसमें आठ का भाग देंगे। जो Decimal संख्या दे रखी है उसमें Octal की संख्या का जो आधार होता है उसका भाग देंगे। इसका भाग दिया तो क्या मिला अपने को, बत्तीस, भाग पूरा पूरा चला गया।
इसमें शेषफल कुछ भी नहीं बचा, जीरो लिख दिया। वापस इसमें आठ का भाग दिया, ये पूरा बार गया आठ चौक बत्तीस, इसका भाग यानी इसका शेषफल क्या बच गया, वापस जीरो बच गया। फिर इसमें इसका आठ का भाग दिया तो इसमें इसका भाग नहीं जाएगा तो क्या बच जाएगा आपके, जीरो बच जाएगा। जीरो आते ही आपको यहाँ पे स्टॉप कर देना है और ये जो चार होगा उसको जो लास्ट शेषफल होगा उसके नीचे अपन इसको शिफ्ट कर देंगे और जब इसको मान को पढ़ेंगे तो ये संख्या हो जाएगी आपके बॉटम से टॉप की तरफ, यानी नीचे से ऊपर की तरफ इसकी वैल्यू को पढ़ेंगे तो इसका मान हो जाएगा फोर ज़ीरो ज़ीरो, यानी जो दो सौ छप्पन आपको Decimal की संख्या दे रखी है उसमें इसकी Octal का मान कितना हो जाएगा, फोर डबल ज़ीरो। अगला है दशमलव यदि आपको अंक दे रखा है उसको आपको Octal में चेंज करना है तो इसे कैसे करेंगे, तो उसके भी कुछ स्टेप है उसको देख लेते हैं। दी गई दशमलव संख्या को आठ से गुणा करेंगे, उत्पन्न कैरी को दाईं तरफ लिखेंगे और सभी कैरीज को बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करेंगे, अर्थात टॉप से बॉटम की तरफ, और प्राप्त जो संख्या होगी वो क्या हो जाएगी, आपको Octal संख्या प्राप्त हो जाएगी। इसका एक क्वेश्चन देखते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे जीरो पॉइंट पंद्रह डेसी आपको Decimal के अंदर एक संख्या दे रखी है, उसको आपको Octal में कन्वर्ट करना है और ये दशमलव की संख्या दे रखी है, दशमलव की संख्या को यदि आपको Decimal में दे रखी है तो आप उसको Octal में किस प्रकार सॉल्व करोगे, किस प्रकार उसको कन्वर्ट करोगे। तो दे लिख देंगे अपन पहले जीरो पॉइंट पंद्रह और हमेशा इसको चेंज किस में करना है, आपको Octal में ही करना है, तो उसको आठ से गुणा कर दिया तो जीरो पॉइंट पंद्रह इंटू आठ किया तो क्या मिल गया आपको वन पॉइंट टू। अब दशमलव से जो पहले की संख्या है उसको अपन दाईं तरफ लिख लेंगे। फिर क्या किया, ये दशमलव है, क्या बच गया आपके पास यहाँ पे पॉइंट टू, तो अब इस पॉइंट टू को वापस आठ से गुणा किया तो आपको मिल गया वन पॉइंट सिक्स। वापस ये जो वन है उसको अपन इस साइड में शिफ्ट कर देंगे, तो इसको इधर लिख दिया, पीछे क्या बच गया आपके पॉइंट छः। इस पॉइंट छः को वापस आप किससे गुणा करोगे, आठ से गुणा करोगे तो इसका मान कितना हो जाएगा फोर पॉइंट एट। अब क्या करेंगे, इस फोर को वापस इस साइड में अपन शिफ्ट कर देंगे और जब इसकी वैल्यू को अपन पढ़ेंगे तो ये हमेशा क्या हो जाएगी, उसमें तो अपन पहले वाले जो था उसमें तो अपन पढ़ते थे बॉटम से टॉप की तरफ, इसमें अपन पढ़ेंगे टॉप से बॉटम की तरफ, यानी नीचे से ऊपर से नीचे की तरफ इसकी वैल्यू को अपन देखेंगे। टॉप का मतलब ऊपरी सिरा और बॉटम का मतलब नीचे से, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी वन वन फोर, यानी जो आपको जीरो पॉइंट पंद्रह Decimal में आपको एक संख्या दे रखी है उसके दशमलव के अंदर इसकी जो Octal की संख्या होगी वो हो जाएगी zero point one one four.
अगला अपना कन्वर्जन है वापस changing of octal to decimal. पहले हमने किया था Decimal को Octal में चेंज किया था और अब Octal को Decimal में चेंज करना है। तो इसमें क्या होता है, प्रत्येक स्थान का मान Octal प्रणाली में निम्न प्रकार से होता है और उसको निम्न प्रकार से प्रदर्शित करते हैं। ये देखो, जैसे इसके अंदर ये देखो मैंने एक टेबल बनाई है, इस टेबल के द्वारा आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। आठ की घात ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, आठ की घात एक, आठ की घात दो, आठ की घात तीन और आठ की घात चार। या अपन क्या लिखेंगे इसको, आठ की घात जहाँ पर भी ज़ीरो लिखा होगा उसका मतलब क्या होगा, एक होगा। आठ की घात एक इसका मतलब क्या होगा, आठ। आठ की घात दो इसका मतलब चौंसठ, आठ की घात तीन का मतलब पाँच सौ बारह और आठ की घात चार यानी चार हजार छिन्नू। ठीक है, अब इसके स्टेप देखते हैं कि इसके स्टेप क्या होंगे, इसको किस प्रकार से कन्वर्ट करते हैं, तो उसमें किन किन बातों का हमको ध्यान रखना है। Octal संख्या लिखकर संख्या के प्रत्येक पर दाएं से बाईं ओर चलते हुए उनके स्थानीय मान एक, आठ, चौंसठ लिखते रहते हैं। प्रत्येक अंक को उसके स्थानीय मान से गुणा करके सभी को जोड़कर जो संख्या प्राप्त होगी वो कौन सी हो जाएगी, आपको दशमलव संख्या प्राप्त हो जाएगी। जैसे आपको एग्जाम्पल एक दिया हुआ है, उसको सॉल्व करना है। ये तेईस इसका Octal संख्या आपको दे रखी है, उसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है। हमेशा क्या करेंगे, इसकी स्थानीय संख्या से अपन इसको गुणा करते रहेंगे और गुणा करके उनको आपस में जोड़ देंगे और जो संख्या प्राप्त होगी वो कौन सी हो जाएगी, आपकी Decimal की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो उसको सॉल्व करते हैं। पहले जो आपको दे रखी है Octal की वैल्यू संख्या का मान वो लिख दिया दो और तीन तेईस। ठीक है, अब इसको हमेशा दाएं से बाएं की तरफ इसकी वैल्यू लिखते हैं। तो पहले यानी कि आपने आठ की घात जीरो यहाँ से स्टार्ट कर दिया और आठ की घात एक, तो वो आपकी गलत हो जाएगा। इसको हमेशा राइट से लेफ्ट की तरफ आपको लिखना है। तो पहले यहाँ पे लिखेंगे यहाँ से आठ की घात जीरो और आठ की घात एक। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, इनको आपस में जिस जिस के नीचे लिखा है इनको आपस में आप गुणा करके इनको जोड़ दो। तो तीन इंटू आठ की घात जीरो प्लस दो इंटू आठ की घात एक, इनको सॉल्व करो तो अब क्या हो जाएगा, देखो ये आठ की घात जीरो, आठ की घात जीरो को अपन क्या लिख सकते हैं, एक लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आ गया तीन इंटू एक प्लस आठ की घात एक, ये देखो ऊपर टेबल है, आठ की घात एक, आठ की घात एक का मतलब क्या होगा, आठ। तो यहाँ पे अपन वापस आठ लिख देंगे और आठ को दो से गुणा करने पर अपने को क्या मिलता है, सोलह। फिर इनको आपस में जोड़ देंगे तो सोलह और तीन कितना हो गया, उन्नीस। तो जो तेईस संख्या आपको Octal में दे रखी है उसका Decimal में इसका मान कितना हो जाएगा, आपके उन्नीस हो जाएगा।
अगला देखते हैं, यदि आपको Octal संख्या दशमलव में दे रखी है और उसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है तो किस प्रकार से करेंगे। इसके स्टेप है, स्टेप फर्स्ट, Octal संख्या के Octal बिंदु से दाईं तरफ चलते हुए Octal अंक के स्थान के अनुसार उनकी प्लेस वैल्यू का मान होता है वह लिखते रहते हैं और यह मान क्या होगा, एक बटा आठ, एक बटा चौंसठ और एक बटा पाँच सौ बारह होंगे। और सभी Octal अंक को उनके स्थानीय मान से गुणा करके और सभी का योग करने पर परिवर्तित जो संख्या होगी वो कौन सी हो जाएगी, आपके Decimal की संख्या हो जाएगी। तो इसका एक एग्जाम्पल अपन सॉल्व करते हैं। स्टार्ट करते हैं इसका क्वेश्चन एक। आपको Octal संख्या दशमलव के अंदर दे रखी है जीरो पॉइंट छत्तीस, इसका आधार क्या दे रखा है आपको आठ, आधार आठ है, इसका मतलब ये Octal संख्या दे रखी है, दशमलव की Octal संख्या है, उसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है। तो पहले आप संख्या लिख दो, संख्या कौन सी दे रखी है आपको छत्तीस, तो यहाँ पे लिख दिया आपने तीन और छः अलग अलग लिख दिए। फिर इनके स्थानीय मान, अब इनके जो स्थानीय मान होंगे उसको हमेशा बाएं से दाएं की तरफ लिखना है। तो इसमें क्या करेंगे, जो तीन है उसके नीचे लिखेंगे अपन एक बटा आठ और जो छः है उसके नीचे आपको लिखना है एक बटा चौंसठ। अब जो संख्या दे रखी है उसके स्थानीय मान से गुणा कर दो और उनको आपस में जोड़ दो। तो तीन इंटू एक बटा आठ प्लस छः इंटू एक बटा चार, इनको सॉल्व किया तो आ गया तीन बटे आठ प्लस छः बटा चौंसठ। तीन बटे आठ की जगह क्या, तीन बटा आठ है, इसके स्थान पर अपन zero point three seven five और प्लस जो छः बटा चार है इसके स्थान पर zero point zero nine three seven five लिख दिया। इन दोनों को आपस में जोड़ा तो आपको ये मान प्राप्त हो गया। तो जो संख्या आपको जीरो पॉइंट छत्तीस आपको एक Octal संख्या दशमलव के अंदर दे रखी है, उसका Decimal में जो इसका मान होगा वो हो जाएगा zero point four six eight seven five. Question number दो, इसको एक क्वेश्चन की जगह मैं आपको दो दो एग्जाम्पल से समझा रही हूँ ताकि आपको एक क्वेश्चन अगर समझ में नहीं आए तो दूसरे क्वेश्चन को आप देख करके अच्छी तरह से समझ जाओ। क्वेश्चन नंबर दो, जीरो पॉइंट टू फाइव का जो Octal संख्या आपको दे रखी है दशमलव वाली, उसको आपको Decimal में किस प्रकार चेंज करना है। तो सॉल्यूशन कर दिया। पहले जो आपको संख्या है वो लिख दो। संख्या कौन सी दे रखी है आपको टू फाइव, यानी यहाँ पे अपन ने लिख दिया दो और पाँच। फिर इसका स्थानीय मान लिख दो। स्थानीय मान को आपको हमेशा कैसे लिखना है, लेफ्ट से राइट की तरफ आपको इसका मान लिखना है। तो दो के नीचे लिख देंगे अपन एक बटा आठ और जो पाँच है उसके नीचे लिख देंगे अपन एक बटा चौंसठ।
अब संख्या इंटू स्थानीय मान, यानी जो संख्या दे रखी है आपको दो दे रखी है तो उसका स्थानीय मान क्या हो गया एक बटा आठ, और पाँच दे रखी है इसका स्थानीय मान कितना हो गया, इसकी प्लेस वैल्यू कितनी हो गई एक बटा चौंसठ। तो इन दोनों को आपस में गुणा करो और इनके बीच में कोई निशान है तो उनको आपस में प्लस कर दो। तो दो इंटू एक बटा आठ प्लस पाँच इंटू एक बटा चौंसठ, इनको सॉल्व किया तो जीरो पॉइंट टू फाइव जो आपकी Octal संख्या दशमलव के अंदर दे रखी है उसकी Decimal में इसका मान आ जाएगा zero point three two eight one two five, ये इसकी Decimal संख्या होगी। अगला कन्वर्जन है Decimal को Hexadecimal में परिवर्तित करना। तो इसके भी कुछ स्टेप है, उसको देख लेते हैं। दी गई Decimal संख्या को Hexadecimal के आधार 16 का भाग देते हैं और जो शेषफल प्राप्त होता है उसको जीरो और एक लिखते रहते हैं और फिर उसको वापस नीचे से ऊपर की ओर क्रम में लिखते रहते हैं। वो का वो है जो Decimal को आपने binary में कन्वर्ट किया था, Decimal को आपने Octal में कन्वर्ट किया, अब नेक्स्ट है आपका Decimal को Hexadecimal में। बस यही है कि जिसके अंदर जिसमें आप कन्वर्ट कर रहे हैं Decimal को, Decimal से आप उसको उसके आधार का उसमें आप भाग देते रहो। तो अब अपन कर रहे हैं Hexadecimal के अंदर, तो Hexadecimal का जो आधार कितना होता है सोलह, तो उसमें अपन सोलह का जो दी गई Decimal संख्या है उसमें अपन भाग देते रहेंगे और उसको लास्ट में जब तक जीरो नहीं मिल जाता है तब तक उसको अपन सॉल्व करते रहते हैं। तो इसका क्वेश्चन देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट। अड़तीस आपको एक Decimal संख्या दे रखी है, उसको आपको Hexadecimal में चेंज करना है। तो इसमें वापस वही अड़तीस लिख दिया और यहाँ पे सोलह लिख दिया और ये आर का मतलब रिमाइंडर यानी शेषफल। अड़तीस में सोलह का भाग दिया, सोलह दूना बत्तीस, दो बार गया, पीछे, पीछे कितने बच गए छः, तो इसका रिमाइंडर कितना बच गया छः। फिर इसमें सोलह का भाग दिया, नहीं गया, तो यहाँ पे क्या आ गया जीरो आ गया। और इस जीरो को देखो मैंने अलग से पेन को आपको बताया, इसको उठा करके इस छः के नीचे लिख दिया। अब जब इसको पढ़ेंगे इसकी वैल्यू को, तो इसको हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ यानी बॉटम से टॉप की तरफ इसको पढ़ेंगे तो इसका मान कितना हो जाएगा। तो आपको अड़तीस संख्या जो Decimal में दे रखी है उसका Hexadecimal के अंदर इसका जो मान होगा वो हो जाएगा दो और छः यानी छब्बीस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। एक सौ सात Decimal जो संख्या दे रखी है आपको, उसको आपको Hexadecimal के अंदर इसकी वैल्यू को आपको निकालना है। तो वापस वही प्रोसेस, एक सौ सात इसमें सोलह का भाग दिया तो कितनी बार गया, छः बार गया, और पीछे कितना बच जाएगा इसका रिमाइंडर ग्यारह।
फिर वापस इसमें सोलह का भाग दिया, इसमें नहीं जाएगा भाग तो क्या आ गया आपका जीरो आ गया और इस छः को इसके जो पहले वाला रिमाइंडर है उसके नीचे इसको ला करके रख देंगे और वापस इसकी वैल्यू को जो पढ़ेंगे तो हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ, बॉटम से टॉप की तरफ इसकी वैल्यू चलेगी। तो इसके मान कितना आ जाएगा 107, जो आपको Decimal की संख्या दे रखी है इसका मान आ जाएगा आपका छः और ग्यारह है। तो Hexadecimal होता है उसके अंदर क्या होगा, ग्यारह के स्थान पर अपन उसको बी लिखेंगे तो इसका मान हो जाएगा 107 Decimal के अंदर जो संख्या दे रखी है उसका Hexadecimal में इसका मान हो जाएगा सिक्स बी। ये देखो Hexadecimal के मैंने आपको बताया है जीरो से लेके नौ तक तो वो की वो संख्या आएगी, दस जहाँ पर भी आएगा उसको ए ए लिखेंगे, ग्यारह के स्थान पर बी, बारह के स्थान पर सी और तेरह के स्थान पर डी, चौदह होगा वहाँ पर ई और जो पंद्रह आएगा वहाँ पे आपको एफ लिखना है। तो Hexadecimal में आपको बस एक इसी बात को याद रखना है कि नौ तक तो आपको एज it is वो की वो संख्या लिखनी है, जैसे ही दस वहाँ पे आ गया तो दस का मतलब ए, आगे से आगे कंटिन्यू चलता रहेगा और पंद्रह आते ही उसकी जगह पर अपन क्या लिख देंगे, एफ लिख देंगे। अगला कन्वर्जन है आपको, यदि कोई भी Decimal संख्या आपको दशमलव के अंदर दे रखी है और उसको Hexadecimal में चेंज करना है तो कैसे करेंगे, तो वापस इसके स्टेप देख लो। दशमलव अंक को सोलह से गुणा करते हैं और कैरी को इंटीजर के रूप में उसके सामने रखते हैं और सभी कैरीज को ऊपर से नीचे के क्रम में व्यवस्थित करते हैं और वही Hexadecimal की संख्या होगी। सेम वो का वो प्रोसेस है जो आगे वाले मैंने आपको वीडियो में बताया है। तो इसका एग्जाम्पल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, जीरो पॉइंट थ्री फाइव आपको एक Decimal के अंदर संख्या दे रखी है, उसको Hexadecimal के अंदर इसकी वैल्यू क्या होगी, तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव है। Hexadecimal का जो बेस होता है कितना होगा सोलह, तो उसको सोलह से गुणा कर दिया, तो सोलह से गुणा करने पर इसका मान आ गया फाइव पॉइंट सिक्स। फाइव को उधर शिफ्ट कर देंगे अपन, फाइव है इसको इस साइड में शिफ्ट कर दिया। अब दशमलव की संख्या कौन सी बच गई आपकी पॉइंट सिक्स, तो पॉइंट सिक्स को वापस सोलह से गुणा किया तो इसका मान आ गया नौ पॉइंट छः। नौ को वापस इस साइड में शिफ्ट कर दिया, पीछे क्या बच गया आपके पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स को वापस सोलह से गुणा किया तो क्या आ गया आपके नौ पॉइंट छः। इस नौ को वापस इस साइड में शिफ्ट कर देंगे और जब इसके मान को पढ़ेंगे तो इसको हमेशा टॉप से बॉटम की तरफ पढ़ेंगे, यानी ऊपर से नीचे की तरफ इसकी वैल्यू को पढ़ेंगे तो इसका मान हो जाएगा फाइव नाइन नाइन। तो जो संख्या आपको दशमलव के अंदर पॉइंट थ्री फाइव Decimal की संख्या दे रखी है उसका Hexadecimal के अंदर इसका मान हो जाएगा zero point five nine nine.
अगला कन्वर्जन है changing of hexadecimal to decimal, यानी Hexadecimal जो संख्या दे रखी है उसको Decimal में कैसे चेंज करेंगे। वापस ये एक टेबल देख लो, सोलह की घात जीरो लिखो या एक लिखो, एक ही बात है। सोलह की घात एक, सोलह के बराबर, सोलह की घात दो, दो सौ छप्पन के बराबर, सोलह की घात तीन, चार हज़ार छियानवे के बराबर और सोलह की घात चार, पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस के बराबर इसकी वैल्यू होती है। तो ये टेबल आपको अच्छी तरह से याद रखनी है। एग्जाम्पल इसका फर्स्ट देख लेते हैं। थर्टी नाइन यानी उनचालीस आपको एक Hexadecimal की संख्या दे रखी है, उसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है। तो पहले संख्या लिख दो, संख्या कौन सी दे दी आपको थर्टी नाइन, तो थ्री नाइन इसकी प्लेसमेंट वैल्यू यानी स्थानीय मान। अब इसको आपको हमेशा कहाँ से लिखना है, राइट से लेफ्ट की तरफ, यानी पहले आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, राइट हैंड साइड की तरफ, दाएँ तरफ से, दाएँ से बाएँ की तरफ इसको बढ़ना है। तो नौ इसके नीचे आ जाएगा सोलह की घात जीरो और जो तीन है उसके नीचे आ जाएगा सोलह की घात एक। अब अंक इंटू स्थानीय मान, मैं आपको ये शॉर्ट मैट्रिक बता रही हूँ ताकि आप इसको आसानी से सॉल्व कर सको। अंक इंटू स्थानीय मान, ये जो ऊपर संख्या दे रखी है उसके स्थानीय मान से इसको आपस में गुणा कर दो, तो नौ इंटू सोलह की घात जीरो, फिर उनको आपस में जोड़ो, प्लस तीन इंटू सोलह की घात एक। अब इसको सॉल्व कर दो, सोलह की घात जीरो की जगह पर क्या लिख सकते हैं, एक लिख सकते हैं, तो इसकी जगह पे एक लिख दिया। कोई भी संख्या है उसको एक से गुणा करने पर हमेशा वही संख्या मिलती है, तो यहाँ पे आपको नौ दिया हुआ है, तो नौ को एक से गुणा किया तो आपको क्या मिल गया, नौ। सोलह की घात एक, सोलह की घात एक किसके बराबर होगी, सोलह के बराबर होगी, और सोलह को तीन से गुणा किया तो क्या मिल गया आपको अड़तालीस, अड़तालीस में नौ जोड़ दिया तो इसका मान आ गया आपके फिफ्टी सेवन, सत्तावन। तो जो उनचालीस आपको Hexadecimal के अंदर संख्या दे रखी है उसका Decimal में इसका मान होगा सत्तावन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, ई एफ सिक्स जो आपको Hexadecimal में दी हुई है वैल्यू, इस मान दे रखा है, संख्या दे रखी है, उसको आपको Decimal में किस प्रकार से चेंज करना है। तो संख्या लिख दो पहले, जो जो आपको क्वेश्चन में दिया हुई है संख्या, तो यहाँ पे क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है ई एफ और सिक्स, इसकी स्थानीय मान लिख दो। सोलह, यहाँ से आपको स्टार्ट करना है राइट हैंड साइड की तरफ से, तो सोलह की घात जीरो, सोलह की घात एक और सोलह की घात दो। अब क्या करोगे, अंक और स्थानीय मान का आपस में गुणा कर दो। तो अब एक कन्वर्जन को आपको मैंने बताया, उसको आपको याद रखना है कि Hexadecimal के अंदर दस आए उसके स्थान पर ए लिखना है, ग्यारह के स्थान पर बी लिखना है, जहाँ भी बारह अंक आए उसके स्थान पर सी लिखना है, तेरह के स्थान पर डी, चौदह आए उसके स्थान पर ई और पंद्रह वाले स्थान पे आपको एफ लिखना है। तो यहाँ पे आपको दे रखा है ई, ई का मतलब क्या हो जाएगा आपके, ई का मतलब चौदह, तो चौदह इंटू सोलह की घात दो, प्लस एफ, एफ का मतलब क्या हो गया पंद्रह, तो पंद्रह इंटू सोलह की घात एक प्लस छः इंटू सोलह की घात ज़ीरो। सोलह की घात ज़ीरो बराबर क्या होता है आपके एक के बराबर हो जाएगा, तो छः इंटू एक प्लस सोलह की घात एक किसके बराबर होता है सोलह के बराबर, तो सोलह इंटू पंद्रह प्लस सोलह की घात दो किसके बराबर होगा इस टेबल के अनुसार दो सौ छप्पन, तो यहाँ पे आपको लिख देंगे दो सौ छप्पन और दो सौ छप्पन को वापस चौदह से गुणा करना है। इन सबको आपस में गुणा करके जोड़ा तो आपको वैल्यू प्राप्त हो गई तीन हज़ार आठ सौ तीस। तो ई एफ सिक्स जो आपको Hexadecimal के अंदर मान दे रखी है, एक संख्या दे रखी है, उसका Decimal में इसका मान होगा थ्री एट थ्री ज़ीरो। अगला कन्वर्जन, यदि आपको Hexadecimal की संख्या दशमलव में दे रखी है और उसको आपको Decimal में चेंज करना है तो वो किस तरह से करोगे, एग्जाम्पल देखते हैं, उसके आधार पर आपको समझ में आ जाएगा। जैसे आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट थ्री ए Hexadecimal की एक संख्या दे रखी है, उसको आपको Decimal संख्या के अंदर इसका मान क्या होगा। तो पहले सॉल्यूशन देखते थे, संख्या जो आपको क्वेश्चन में Hexadecimal की जो संख्या दे रखी है उसको आप लिख दो। तो संख्या आपको कौन सी दे रखी है, तीन और ए दे रखा है, ठीक है। अब इसका स्थानीय मान लिख दो। स्थानीय मान हमेशा आपको कहाँ से लिखना है, बाएं से दाएं की तरफ, तो एक बटा सोलह और एक के नीचे क्या लिख देंगे, एक बटा सोलह की घात दो। तीन के नीचे आ जाएगा एक बटा सोलह की घात एक और एक के नीचे आ जाएगा एक बटा सोलह की घात दो। अब अंक इंटू स्थानीय मान, यानी जो भी संख्या दे रखी है उसकी प्लेस वैल्यू से इसका गुणा करके इनको आपस में जोड़ दो। तो तीन इंटू एक बटा सोलह प्लस ए इंटू एक बटा दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन इसे लिखा क्योंकि सोलह की घात दो होती है वह दो सौ छप्पन के बराबर होती है। वापस आप देखो इसके अंदर Hexadecimal है, इसके अंदर आपको ए दे दिया तो ए के स्थान पर आपको क्या लिखना है, दस लिखना है। क्या लिखना है आपको, दस लिखना है। तो तीन बटा सोलह प्लस दस बटा दो सौ छप्पन, इसको सॉल्व किया तो इसकी वैल्यू आपको मिल गई zero point double two six five six two five. तो जो संख्या आपको Hexadecimal के अंदर दशमलव में दे रखी है, जो आपको क्वेश्चन में दी हुई है, वो है ज़ीरो पॉइंट थ्री ए का जो आधार Hexadecimal के अंदर सोलह है, तो इसकी जो Decimal में इसकी जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी zero point double two six five six two five.
तो आज की क्लास में कन्वर्जन आपको मैंने बताया है, Decimal को Octal में, Octal को वापस Decimal में किस प्रकार से कन्वर्ट करते हैं, Hexadecimal को Decimal में और Decimal को वापस Hexadecimal में किस प्रकार से कन्वर्ट करेंगे, इसके बारे में आपको मैंने आज की क्लास में बताया है। इस वीडियो को पूरी तरह से देखो, इसको समझो और समझने के बाद इसको लाइक करो और इसको सब्सक्राइब भी करो और कमेंट बॉक्स में इसका कमेंट भी लिख के बताओ कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.